शिक्षा मंत्री Madan Dilawar का यह बयान, सरकार अध्यापक भर्ती प्रक्रिया को सरल बनाने पर विचार कर रही है। रीट बंद करने को लेकर खबर चली, आपको बता दें रीट बंद करने को लेकर चली खबर को भ्रामक खबर बताया गया है। अध्यापक भर्ती परीक्षा को पारदर्शी बनाना चाहती है सरकार। पहले अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए दो पेपर से भर्ती होती थी। सरकार विचार कर रही है, विचार एक ही परीक्षा से हो अध्यापक भर्ती। अध्यापक भर्ती का सरलीकरण के लिए अधिकारियों से सुझाव भी मांगे गए हैं। तो पहले अध्यापक भर्ती परीक्षा में दो पेपर होते थे, अब सरकार एक पेपर कराने का विचार कर रही है। आपको बता दें ये बड़ी खबर, बड़ी जानकारी। रीट परीक्षा को बंद करने की बातों से, तमाम अटकलों से, तमाम खबरों से सरकार ने इन तमाम खबरों को नकार दिया है। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे संवाददाता मलखान मीणा। मलखान, अध्यापक भर्ती परीक्षा जिसे सरलीकरण करने की तरफ सरकार कदम बढ़ा रही है, क्या कुछ अपडेट इसे लेकर?
देखिए, बिल्कुल जिस तरह से रीट भर्ती परीक्षा को लेकर एक अफवाह उड़ाई जा रही थी कि रीट को बंद किया जा रहा है, उसको लेकर शिक्षा मंत्री मदन सिंह दिलावर ने स्पष्ट कर दिया है कि रीट भर्ती परीक्षा है, जो अध्यापक भर्ती परीक्षा, उसको एक नए तरीके से करने की तैयारी कर रहे हैं। एक ही पेपर हो, इस तरह की एक नई नीति बनाई जाएगी और किस तरह की बनाई जाएगी, इसको लेकर शिक्षा मंत्री ने जो अधिकारी हैं उनको निर्देश दिया है कि इस पर किस तरह से बनाई जाए, क्या है, क्या रहेगा, किस तरह से सरलीकरण रहेगा, उन तमाम चीजों को लेकर निर्देश दिए हैं, उनसे राय भी मांगी है।
ठीक है, तो अभी कितने दिनों के अंदर इसको अमली जामा पहनाएगा, उसको लेकर कोई जानकारी या अभी सिर्फ केवल चर्चाएं चल रही है?
देखिए, बिल्कुल सौरभ, जिस तरह से सरकार भी चाहती है कि तुरंत प्रभाव से भर्ती की जाए, क्योंकि जब कांग्रेस की सरकार थी तो बीजेपी ने लगातार मुद्दे उठाए थे कि बेरोजगारी ज्यादा फैल चुकी है, तो तमाम चीजों को लेकर अब लगातार शिक्षा मंत्री ने निर्देश दिया कि जल्द से जल्द ऐसी एक रूपरेखा तैयार करें जिससे एक ही पेपर, पेपर के द्वारा भर्ती की जाए। इन चीजों को लेकर पूरी तरह से तैयारियों में जुट चुके हैं और जल्द, यानी कि माना जा रहा है कि एक से दो महीने में शायद रीट भर्ती परीक्षा यानी अध्यापक भर्ती परीक्षा की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
तो पहले अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए दो पेपर हुआ करते थे, सरकार अब एक पे परीक्षा कराने पर विचार कर रही है। अध्यापक भर्ती को लेकर अध्यापक भर्ती का सरलीकरण के लिए अधिकारियों से सुझाव भी मांगे गए हैं।